Hello friends, welcome back to my channel. आज हम बनाने जा रहे हैं kadhai paneer, बिल्कुल कम मसाले के साथ और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और डिलीशियस kadhai paneer. तो चलिए देखते हैं। पहले हम लेंगे कढ़ाई, उसमें डालेंगे सरसों का तेल। तीन टेबलस्पून ऑयल डाला है, उसमें हम डालेंगे जीरा। जीरा जैसे ही लाल हो जाए उसमें हम डालेंगे प्याज। मैंने तीन से चार मीडियम साइज़ का प्याज लिया है, आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। थोड़ा सा एक मिनट उसे हम चलाएंगे, उसके बाद हम ऐड करेंगे टमाटोज़। मैंने यहाँ पे दो से तीन बड़े टमाटर लिए हैं, आप अपने अकॉर्डिंग टमाटर ले सकते हैं। अब उसे हम चलाएंगे, टमाटर थोड़ा सॉफ्ट हो जाए इसलिए हम डालेंगे नमक। आप अपने टेस्ट के हिसाब से नमक डालिए। अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे और इसे एक मिनट के लिए ढक देंगे। जैसे ही हम ढक्कन निकालेंगे देखेंगे टमाटोज़ थोड़े सॉफ्ट होने स्टार्ट हो गए हैं। अब इसमें हम डालेंगे पाँच से छः हरी मिर्च और इसे और एक मिनट के लिए सॉफ्ट होने देंगे। अभी आप देख सकते हैं ये अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो चुका है, नरम हो चुका है। अब हम गैस के फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसे ठंडा होने के लिए एक प्लेट में निकाल देंगे। मैंने यहाँ पे डाइस किया हुआ शिमला मिर्च और अनियन लिया है। अब एक कढ़ाई में हल्का सा तेल डाल के अनियन को रोस्ट कर लेंगे, थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। जैसे ही वो हल्का सा नरम हो जाए उसे निकाल लेंगे और उसी कढ़ाई में हम शिमला मिर्च को भी रोस्ट कर लेंगे। हल्का सा पकाना है, ज़्यादा शिमला मिर्च को पकाना नहीं है। उसी कढ़ाई में हम paneer को भी हल्का सा शैलो फ्राई कर लेंगे। हल्का सा सुनहरा कलर आने के बाद हम paneer को निकाल लेंगे। यहाँ पे अनियन टमाटो भी ठंडा हो चुका है। अभी हम इसे मिक्सर ग्राइंडर में लेके इसे अच्छे तरीके से पेस्ट बना लेंगे। एक पैन लेंगे और उसमें दो से तीन चम्मच सरसों का तेल डालेंगे और उसमें जिंजर गार्लिक का पेस्ट डाल के हल्का सा भून लेंगे। अब उसमें प्याज टमाटर का प्यूरी डाल के अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे और दो से तीन मिनट के लिए पका लेंगे जब तक साइड से तेल छोड़ ना दे। हम यहाँ पे कुछ सूखे मसाले डालेंगे। हमने डाला है धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, गरम मसाला, शाही पनीर मसाला और कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। अब इन सबको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। भी अच्छी तरीके से भूनना स्टार्ट हो चुका है और इसे हम तीन से चार मिनट के लिए ऐसे ही स्लो फ्लेम पे भूनते रहेंगे। मसाला भून जाए, अब हम उसमें ऐड कर देंगे शिमला मिर्च और प्याज को। अच्छे तरीके से उसे चलाने के बाद उसमें हमने थोड़ा सा पानी डाला है।
और इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे। इसे ढक के दो से तीन मिनट के लिए पकने देंगे। दो से तीन मिनट होने के बाद आप देख सकते हैं इसका ग्रेवी थिक होने लगा है। अब इसमें हम ऐड कर देंगे पनीर। आप अपने हिसाब से पानी एडजस्ट कर सकते हैं। इसे मैंने और एक मिनट के लिए ढक के रखा था। आप देख सकते हैं इसका कितना बढ़िया कलर आया है और खाने में भी बहुत टेस्टी लग रहा है। गार्निश करेंगे धनिया के साथ। वीडियो अच्छी लगी तो please like, share and subscribe ज़रूर करें। Thank you.